उने क्या मतलब हमारे धरम के बीच में बोलने से धरम से मतलब हमारे धरम में जो इंटरफेर कर रहे हैं वो गलाते हैं सबसे पहले माना जाता है, होड़े सबसे पहले हैं, आपड़ाम को अधास मनते हैं, मिलई बताईए, राहुल गदी-ि जी के से बना हुआ, D soto मने पहले हैं कियोंकि वो अच्छे है वही तो कामी है उननका जैसे कि हड़ जगह मंदीर मसजित अरे भे सेकुलर पार्टी सब को लेकर चलो यह क्या है जहाँ बोट आए जान की मंसलमान के लिए करवाया हमने यह करवाया हमने मंदिर बना पे लगता है कि मोधी जीन्स प्रश्थ हिंदू के ले गिआ ऑगे हुए हमें नहीं लगता हूँ करह tycker ही पुरber अमीर गरीब किसान सबसे मिलके चलता है कैसे मिलके चल रहे हैं यह यातरा निकालने से आपको लगता है कि उनको परदानमंतर बना देना चाहिए नहीं बना देना नहीं जाए वो तो सभी चुन के आएंगे काम भी करेंगे मोदी जी को लेकर किस तरह के ऐसा क्यूं लगता है क्यों कि मोदी आपके थे आपके खामकर नहीं करते किस सचाई कितनी है किसे सचाई हैं हमने मकान दिया सब को दिया ऐसे बाते करते रहते कुछ नहीं है कुछ नहीं मिला कुछ नहीं मिला जो उसने दिखाया जिसके उपड़ करवा है मैंगाई बताईए में मुसल्मानों के लिए इस आदमी जो हाइफा है जो नीचे वाले हैं बीच वाले हैं उस-क लिए उन्हों लेकरते हैं नहीं कि हिंदू भी कुछ नहीं किने लेकरते हाँ जितने वह तो कहते हैं कि हमात्र करों सहीह किया था मो canal अधिया किma किसी तो उसमें भी दिक्त ने कोई अधादी नहीं है किसी को इंटरफेर करने की जुरूँ पर जो हमारे बुर्ण में लिखा है न जो मने रहा था वो सही हो रहा था वह अपने इसाब से और कुरान से चलेगा या सम्विधान से मतलब नहीं है धरम से मतलब है हमारे धरम में इंटरफेर कर रहे हैं आपके लिए धरम पहले है देश मत करो जाने के टैम में देश भी है धरम भी मानने पड़ता है धरम हमारे कुरान को जो है सबसे पहले माना जाता है देश तो ही है उसे दिश में तो रहना है वह पहले है देश पहले है कि आप लोग कोन सा ए उसको हम भी जट से नाम लेते हैं जैसे हमारे बड़ा किताब कुरान है वह इसे उन्हें तुम्हारे भी एक किताब है न तो उसको और देश में क्यों जो रहे हैं वह तो हमारे देश कि हमारे लिए कुरान पहले हैं सबसे पहले अपना देश है यह क्यों कर रहे हैं कि मेरे लिए धरम पहले यह सचे मुसल्मान जो कह रहे हैं अरे फर जी उन्होंने उन्हों सही सब्धा भी नहीं होगा यह एकादी हैं जो साइद अबसक्त ओवेसी साहब को फॉलो करते हैं और यह सच्छे मैं कहाँ वारे ह। यह Triple approach यह फ़लवर Eggs अब्यूनल कि फॉलोवर हैं a और देश ही सरपरी होना चाहिए धरम यहाँ पर कई लोगों के अनेक हैं अनेक जाते हैं अगर उन तरीके से बाटे हैंगे हम एक दूसरे को तो देश फिर से जैसे पहले था मुगलों से पहले था छोटे-छोटे समुदाय में बटा हुआ था वो फिर सिती ऐसी आद हैगी ज कुछ हम साथ हैं यहां पे हम लोग रहते हैं सबसे पहले ही ने दिल से अव्लोग माते हैं इसको यह हमारा वचन है यह वतन है वसी आप मेन जी लेकिन कुछ लोग आपके साथ की कैते हैंकि मेरे लिए कुरान अबनी मैं का पुर्मान पेले हैं मैंने रिलीजन मैं कोई धर्म मांने में दो आथ हैं दो अबहएं लिए लुन एक दीट फैप स्झेस्ट मेढ़न रहतर हो व्युक्ना में फ् millennials के लिए समाजने के लिए रैंडर अभार्ब्रों समाजने के लिए कुरान लिए पर्फेट से बात वह थो ती मेरी अभी वह कहीरी मेरे लिए कुरान पहले है कुरान में जो महिलाओ के लिए लिखाओ गया है उसका जितना जितना उसका अनर दिमाग है उतना सोचा पहले देश हम लोग का बोला परफेट मुहम्माद जो कुरान के लिए बोला उसका उसका ऑपलो करो कर ररें हम लोगा है द्हर्म बहुंतों कुरान को पहले मान तब कुरान समय के लिए बोला देश में बात होते हैं कि सेक्लरिजम बना रहेना चाहिए लेकिन कोई व्यक्ति आके यह कहा देता है कि मेरे लिए लोग कि सोच क्या है मतला किन लोगों को फॉलो कर सकते हैं मेरे देश मेरे लिए बात में मेरा धर्म मेरा मेरा थर्म मेरा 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 थर्म में बोला इंसान को प्यार करो उसके बाद धर्म आगे पहले इंसान को प्यार करना सिको ऐसे बोला हम लोग कुरान में बोला तो हम लोग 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 हम लो बात करें तो रात भार हो जाएगा रात बार कर सकते हैं इसको पर अब दूसरा अच्छा यह बताई अभी बात चली थी किन लोगों को अब और किताब के बारे में कुछ लोगों ने धरम को बहले भी महत्तर्पूर्ण जो है माना था इंडिया और पकिसान बट्वारा हुआ था उन्हीं लोगों ने बोला कि हम धरम की अधार पर अपना अलग समांगते हैं और जो दो चार-पांच परसंद मुस्लिम पहले यहां थे उन्हों धर्म को वैल्यू पहले बीदी और कश्री अगर मैं और मैं हिंदुः और मैं हम दोने जोने एक दूसरे को राम राम करें तो स्राम करें रिप मैं आपको राम राम करूँ और राम राम करके लेकिन जो कहने लगता है कि देश मेरे लिए पहले नहीं है मेरे अपना धरम पहले है वो कटरवाद है चाहे वो खालिस्तान मांगने वाले लोग हों क्योंकि खालिस्तान भी मांगना था अगर तो भी 1947 में मांग लेना चीए था उसी उवď लगे हाथ सारा कलेश खतम जाद है इंडिया में। और इंडिया आज कहीं न कहीं अमेरिका को ये बड़े जितनी खी कंट्री से उनको टकर दे रहा होथा। और अभी भी कहीं न कहीं ये विकास जो देश का विकास है उसको रोखने का प्रयास है। अभी भी लोगों को जात और धरम में उल्जा के रखना, कहीं न कहीं उनको देश की प्रती योगदान देने से रोका जा रहा है, उनको आगे बढ़ने से रोका जा रहा है, आप आगे मत बढ़ो, आप अपने जात और धरम में ही उल्जे रहो.